नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Internet Se Sikho में। दोस्तों, Bihar homegard bharti 2020 की कुछ नई अपडेट्स के साथ मैं आपके साथ उपस्थित हुआ हूं, जो कि Bihar homegard bharti की है और भर्ती किस तरह से होगी ये मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है कि इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं कि Bihar होम homegard bharti 2020 बिहार पुलिस की तरह होगी होमगार्ड की बहाली। जाने पूरी तरह पूरी जानकारी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी मैं बताने वाला हूं। तो मैं जो न्यूज़ आपको आप लोगों को बताने वाला हूं वो पेपर से कटिंग लिया हुआ न्यूज़ है। और दोस्तों, जो मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे अनुरोध है कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और घंटे के बटन को जरूर प्रेस कर देंगे, ताकि जो भी वीडियो मैं बनाता हूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और सबसे पहले आप हर न्यूज़ की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो चलते हैं, मैं आपको उसके बारे में दिखा देता हूँ। तो इससे पहले मैं आपको कुछ वीडियो दिखाना चाहूँगा। तो दोस्तों, बिहार कांस्टेबल भर्ती 2019 एग्जाम में माइनस मार्किंग नहीं है और क्या नहीं है वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से मैंने बताया हुआ है। तो दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है कि इस वीडियो को आप लोग देख लेंगे। और बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती लेटेस्ट न्यूज़ आया हुआ है, ये भी आप लोग देख लेंगे। और दोस्तों, 2 लाख से ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है बिहार में, और कौन-कौन सी वैकेंसियाँ आने वाली है मैंने इस वीडियो में बताया हुआ। और श्रम संसाधन विभाग की तरफ से जो है बिहार रोजगार मेला आयोजन किया गया है, तो कौन-कौन से ज़िले इसमें भाग ले रहे हैं आप लोग इस वीडियो को देख लेंगे। और बिहार स्टेट का जो है एग्ज़ाम डेट जो है वो आउट हो चुका है और कौन से तारीख में इसकी एग्ज़ाम होने वाली है ये भी मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। तो दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो को, इन सभी वीडियो को आप लोग देख लेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको अब उसके नोटिफिकेशन पे लिए चलता हूँ, जो कि मैंने आपको बताया कि मैंने पेपर से कटिंग लिया हुआ न्यूज़ है, मैं आप उस न्यूज़ पे आप लोगों को ले चलता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि राज्य सरकार को केंद्र केंद्रीकृत बहाली का भेजा जाएगा प्रस्ताव, बिहार पुलिस की तरह होमगार्ड की बहाली करेगी बोर्ड। तो आप लोग देख सकते हैं जिस तरह से बिहार पुलिस की प्रक्रिया ली जाती है, जिस तरह से बहाली ली जाती है बिहार पुलिस की, उसी तरह से सेम आपको जो है होमगार्ड की बहाली ली जाएगी। और किस तरह से लेना है और कब इसकी स्टार्टिंग तिथि है वो मैं आपको पूरी जानकारी इसमें बताने वाला हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि होमगार्ड की बहाली प्रक्रिया में बड़ा बदलाव होने वाला है। पुलिस की तरह होमगार्ड की बहाली यानी नामांकन भी राज्य स्तर से गठित बोर्ड के जरिए किया जाएगा। अभी होमगार्ड की बहाली जिला स्तर पर होती है, पर नई व्यवस्था में यह केंद्रीकृत होगी कि होमगार्ड के डीजी आर के मिश्रा ने बहाली प्रक्रिया में बदलाव को लेकर एक प्रस्ताव तैयार किया है, जिसे जल्द सरकार को भेजा जाएगा। मंजूरी मिलते ही मिल, मिली तो होमगार्ड की बहाली की पूरी प्रक्रिया जो है बदल दी जाएगी और मुख्या मुख्यालय स्तर से स्तर पर बना बना बोर्ड करेगा चयन। जी हाँ दोस्तों, मुख्यालय स्तर से जो है बनेगा इसका बोर्ड का चयन करेगा और राज्य सरकार को भेजे जाने वाले प्रस्ताव के तहत केंद्र केंद्रीकृत बहाली की जाएगी। होमगार्ड मुख्यालय के स्तर पर चयन, एक चयन बोर्ड का गठन किया जाएगा। यह बोर्ड जिले में तय तारीख पर की जाएगी और होमगार्ड के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा भी ली जाएगी। तो जिस तरह से इसमें साफ तौर पे कहा गया है कि जो जिस तरह से आप लोग बिहार पुलिस की एग्ज़ाम देते हैं, उसी तरह से होमगार्ड के भी जो जैसे ही इसकी प्रस्ताव पूरी कर ली जाती है और प्रस्ताव पारित हो जाती है तो आप लोगों को जो है जिस तरह से आप बिहार पुलिस की एग्ज़ाम देते हैं, उसी तरह से जो है आपको होमगार्ड के लिए भी एग्ज़ाम देने होंगे। तो इसके लिए बोर्ड द्वारा चयनित अभ्यर्थियों को होमगार्ड में बहाल करने के लिए संबंधित जिले के डीएम को अनुशंसा की जाएगी। अधिकारियों का मानना है कि इससे होमगार्ड की बहाली में तेजी आएगी और रिक्तियों को भरा जाएगा। होमगार्ड की बहाली जो है इंटर पास के आधार पर ही होगी, यानी इसमें जो एजुकेशन होगा दोस्तों वो इंटर पास होगा। मैट्रिक पास पहले जो थी होमगार्ड के लिए वो मैट्रिक लेवल पे ली जाती थी, लेकिन अब जो है वो इंटर लेवल पे ली जाएगा और लगभग बारह हज़ार है। इसमें जो है रिक्तियाँ जो है होमगार्ड की जो रिक्तियाँ हैं वो बारह हज़ार है और होमगार्ड में नामांकन की रफ्तार काफ़ी सुस्त है। स्वीकृत बलों की संख्या जो है छप्पन हज़ार है और करीब बारह हज़ार रिक्तियाँ हैं। नामांकित होमगार्ड की संख्या जो है चार लाख चौवालीस सॉरी चौवालीस हज़ार चार सौ तीन है और नामांकित होमगार्डों में उन्हीं को गिना जाता है जो ट्रेनिंग कर चुके हैं और हर साल चार, हर चार साल बाद बॉन्ड बॉन्ड भरते हैं। नामांकित होमगार्ड में वर्तमान में चौंतीस हज़ार पाँच को विधि व्यवस्था समेत अन्य जगहों पर ड्यूटी दी जाती है। तो ये स, ये सारी चीज़ें थी और जिले के भ्रमण के दौरान पाया गया है कि होमगार्ड में नामांकन होने के लिए होने के लिए पूर्व में आवेदन कर चुके अभ्यर्थियों में काफ़ी असंतोष और सरकार के प्रति नाराज़गी है। इसे देखते हुए जिला स्तर के बजाय केंद्रीकृत बोर्ड द्वारा बहाली का प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। तो ये जो कि पहले पहले जो आप लोगों ने फॉर्म को भरा हुआ था, जो कि 2006, 2009 और 2011 में होमगार्ड की जो बहाली के लिए विज्ञापन निकाला गया था, करीब तेरह हज़ार बहाली होनी थी, लेकिन उनमें से जो है अट्ठाईस सौ तिरसठ ही बहाल हुए हैं और बहाली की सुस्त प्रक्रिया को देखते हुए जिला स्तर पर चयन बोर्ड का जगह केंद्रीकृत जो है बोर्ड बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। यानी जो सात सौ चौबीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जो है आपको होमगार्ड को जो है उसकी मान मानदेय जो है वो सात सौ चौबीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से है। और जो 2011 में और 2009 2006 के जो विज्ञापन में निकाला गया था वैकेंसी, उनमें से तेरह हज़ार हुई है और अट्ठाईस सौ तिरपन ही बहाल हुए हैं, जबकि तेरह हज़ार जो है बहाली लेनी थी। लेकिन जो शेष बचे हुए हैं अब जो है वो केंद्र सरकार के तरफ से जो है बहाली ले जाएगी। तो मैंने आपको सारे तर, सारे तरकार जो है आपको मैंने सारी बातें बता दी है। और दोस्तों अगर आपको हम किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो आप हमसे डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो को इतना शेयर करेंगे ताकि जो भी इसके लिए एलिजिबल एलिजिबल है कैंडिडेट वो इस फॉर्म को भर सकेंगे। और दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।